सो गाइज़, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जेएनयू में इस बार जो आपका डिप्रीवेशन पॉइंट का क्राइटेरिया रखा है वो किस तरीके से मिला है। हालांकि मैं आपको पहले भी काफ़ी सारी वीडियोस में बता चुका हूं और मैंने आपको यही बताया था कि ये जो है हंड्रेड से यहाँ पे काउंट होगा, जिस तरीके से पहले आपका मिलता था सेम उसी तरीके से यहाँ पे ये मिलेगा। और यूजी के कोर्स में ये चीज़ क्लियर हो चुकी है, उसी के बेस में मैं आपको एक बार फिर से समझा देता हूँ। मैंने एक वीडियो आपको पहले भी बना के इन्फॉर्म करा था, बट उसके बावजूद भी स्टूडेंट बोल रहे थे कि सर हमें क्लियर जो है यहाँ पे समझ नहीं आया, तो मैं आपको बिल्कुल इजी वे के अंदर समझाने का प्रयास करूँगा। ओके, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। अब यहाँ पे देखिए, जैसे आपका जो पेपर था वो 300 का था, ठीक है, कितने का था, 300 नंबर का पेपर था यहाँ पे। अब कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाएंगे कि सर 300 नंबर का पेपर कैसे था, पेपर तो 400 नंबर का था। तो मैं आपको बता दूं कि हम बात कर रहे हैं यहाँ पे जेएनयू के बारे में, ठीक है, अदर यूनिवर्सिटी की बात नहीं कर रहे। तो इन्होंने यहाँ पे 300 जो है वो कंसीडर करे है, तो आपका हम ये मानेंगे कि 300 नंबर का पेपर था जेएनयू के लिए, बाकी यूनिवर्सिटी के लिए 400 नंबर का पेपर था, लेकिन जेएनयू के लिए आपका केवल 300 नंबर का पेपर था, यानी कि आपको 75 क्वेश्चन ही जो है जेएनयू के लिए करने थे। तो सीधे से आपके यहाँ पे 300 नंबर हो गए। अब 300 नंबर में से आपको करना क्या है, आपको इसका परसेंट निकालना है, ठीक है। अब आपका जितना भी परसेंट बनता है, जितना आपका स्कोर आया है, उस हिसाब से आप यहाँ पे 100 में से परसेंट निकाल लीजिए कि आपका कितना परसेंट बना है। जैसे ये स्टूडेंट है, ठीक है, ये रिजल्ट है यूजी का, जिस स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है, मैं उसी के थ्रू आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ। तो इनका जो पेपर था वो 500 का था, ठीक है, दोनों मिला के। अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इनके दो पेपर थे एक्चुअली, एक इंग्लिश का था और एक जनरल टेस्ट का, तो दोनों को मिला के 500 नंबर का इनका टोटल स्कोर हो गया था। तो इस स्टूडेंट का जितना यहाँ पे नंबर आया आप देख सकते हो कि इसका इंग्लिश में इतना था और जनरल टेस्ट में इतना नंबर था, ठीक है। तो इन दोनों को काउंट करके और इसका जो परसेंट इन्होंने निकाला है वो यहाँ पे 74% इस स्टूडेंट का बना जो है केवल और केवल एंट्रेंस में, ठीक है। एंट्रेंस में जो इसका स्कोर बना है वो 74 ही बना है, लेकिन इसको जो है डिप्रीवेशन पॉइंट जो आपको यहाँ पे जो नंबर जो मिलते हैं, जो एक्स्ट्रा मार्क्स जो मिलते हैं, वो इस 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 स्टूडेंट को मिला है, 4 नंबर यहाँ पर इसको मिला है। लेकिन इस 4 नंबर को एज ए पॉइंट या एज ए नंबर नहीं काउंट किया है, इसको एज ए परसेंट काउंट कर लिया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इसका 74 जो है बना एंट्रेंस के माध्यम से, और ये 4 ऐड करने के बाद इसका हो गया 78%। ये फाइनल स्कोर आप देख सकते हो यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है। तो ये जो 4 नंबर थे इसको परसेंट में इन्होंने काउंट कर दिया और उस हिसाब से फिर इसका 78 हो गया, और जो स्कोर बना, जो कट ऑफ गई वो 78 के हिसाब से यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। अब जो रैंक है, इस बार रैंक मुझे लगता नहीं कि उतना मैटर करने वाला है, आपके कितने परसेंट जो है यहाँ पे रहेंगे उसके हिसाब से आपको यहाँ पर एडमिशन देखने को मिलेगा। जैसे इस स्टूडेंट ने फ्रेंच लैंग्वेज के लिए अप्लाई करा और उसी का यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है। आपका एमए का जो आपका सब्जेक्ट होगा उसका आपको यहाँ पर शो करेगा। तो इन्होंने इस बार क्या किया, हालांकि ये चीज़ पहले भी थी और बिल्कुल वैसा ही रहा है, मैंने कई वीडियो में आपको ये चीज़ क्लियर करी थी और आप देख भी सकते हो कि सेम वैसा ही आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, क्योंकि हंड्रेड में से ही ये चीज़ काउंट होती है। पिछली बार भी जैसे मान लीजिए किसी स्टूडेंट का 86 यहाँ पे परसेंट बना था, यानी कि पहले तो 100 नंबर का पेपर होता था तो 100 में से उसका 86 यहाँ पे सही हुआ था, तो अगर उसको 4 नंबर मिला, 4 पॉइंट मिला तो उसका 90 हो जाता था, ठीक है। और सेम वही चीज़ अभी आपको इस साल यहाँ पर देखने को मिल रही है कि जिस स्टूडेंट का 74 था, क्योंकि इन्होंने 100 में से परसेंट इसके निकाल लिए और फिर ये स्कोर यहाँ पे बन गया, ठीक है। ये दोनों अभी मैटर नहीं कर रहे, हालांकि देखे I mean देखा जाए तो मैटर तो करता ही है, क्योंकि नंबर को काउंट करके और फिर परसेंट यहाँ पे निकाला गया है, ठीक है। तो आपका जो मेरिट गया है यूजी वाले स्टूडेंट का वो यहाँ पे जो है परसेंट के हिसाब से गया है, जो कट ऑफ यहाँ पे गया है। तो पीजी में आपको यही सीन यहाँ पे देखने को मिलेगा, तो आपका जो नंबर फिर काउंट होगा वो इसी हिसाब से होगा। अगर मान लीजिए आपका 76% बना, कौन सा एंट्रेंस में जो आपका 300 का पेपर था उसमें से आपने कितना गेन किया, आपका 76% बना, और अगर आपको भी 4 नंबर मिला, 4 पॉइंट मिला डिप्रीवेशन पॉइंट का, तो आपका ये अगर परसेंट में काउंट करेंगे तो कितना हो जाएगा, 80% हो जाएगा, और आपको जो एडमिशन फिर मिलेगा वो 80% के हिसाब से मिलेगा, समझ गए। 80% जिसका कट ऑफ जाएगा, अगर आपका कट ऑफ क्लियर होगा तो आपको आराम से वहाँ पर एडमिशन मिल जाएगा। तो इस तरीके से इन्होंने ये डिप्रीवेशन पॉइंट का सिस्टम रखा है। बहुत सारे स्टूडेंट को ये चीज़ समझ नहीं आ रही थी, हालांकि इसको देखा जाए तो इसमें ज़्यादा कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी जो है ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सेम सिस्टम है, जिस तरीके से लास्ट ईयर था उसी तरीके से इस साल भी आपको देखने को मिल रहा है। तो होपफुली अब जो है आपका डाउट क्लियर हो गया होगा, जो लोग WhatsApp पे मैसेज वगैरह कर रहे थे, ओके, और वीडियो में भी कमेंट कर रहे थे कि किस तरीके से हुआ है, तो उम्मीद करता हूँ कि अब आपको क्लियर हो गया होगा। ओके, सो ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया। अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि न्यूज़ जो है हमारे लिए सही थी, आगे भी आपको इसी तरह की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे, उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस फिर से वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।